Solving Simultaneous Linear Equations Simultaneous कहते हैं जी कि अगर हमाई पास दो Equations हो और उनका एक पॉइंट कॉमन हो तो उन Equations को हम कहते हैं कि ये Simultaneous Linear Equations है ठीक है यानि वो पॉइंट दोनों Equations को सेटिस्फाइ कर रहा होगा अब इस Question को हम समझते हैं जैसे इसकी Statement है कि The Digit at 10th Place of a 2-Digit Number is Half that of Units Place The Digit are Interchanged and the Sum of New and Original Number is 99 Find the Original Number हम Basically यहाँ पर 2-Digit Number find करने जा रहे हैं ठीक है अगर आप देखें तो 2-Digit Number 10 से शुरू होते हैं 11, 12 इस तरह से चलते हुए 99 तक यह तमाम वो नंबर हैं जिन में 2-Digit आ रहे होते हैं तो 1 है यह 10 प्लेस पर हैं मतलब कि यह हमें बता रहा है कि इसमें 10 वाला एक पैकिट है उस एक पैकिट के अंदर 10 यूनिट्स हैं और 2 जो हैं वो अलग-अलग यूनिट्स हैं तो टोटल यूनिट्स बारा बन रहे हैं अब अगर हमें टो डिजिट नंबर फाइंड करने जा रहे हैं तो उसके यूनिट्स पर भी कोई डिजिट होगा ठीक है जो के डैसिमल सिस्टम में अगर देखा जाए तो 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 या 9 इन में से कोई एक हो सकता है और इसी तरह वाइ भी जो के 10 डिजिट प्लेस का डिजिट है वो भी इन में से कोई एक हो सकता है एक अन्नोन कौंटिटी है अब हम अगर इस नंबर को एक्सपैंड करके देखें तो ये 1 जो है वो 10 से मल्टिप्लाइ होगा तो 10 यूनिट्स बनेंगे और 2 से मल्टिप्लाइ होगा इसी तरह अब वाइ जो है जो 10 प्लेस पे अगर है डिजिट तो इसने 10 से मल्टिप्लाइ होना है तो ये मतलब 10 यूनिट्स बन जाएंगे ठीक है और जो एक्स है ये 1 से मल्टिप्लाइ होगा तो एक्स यूनिट्स बन जाएंगे तो इस तरह से य x plus 10y ये units इस number को represent कर रही है जो के हमारा original number है ठीक है तो यहाँ पर हम लिखेंगे let original number is original number is ये कितना है x plus 10y ठीक है अब जो हमें condition बताई गी है वो ये है कि digit at 10 place वो क्या है y है ये क्या है is half data of unit place मतलब देखें मैं यह यह बात करता हूँ जैसे ये आप 12 भी को देख लें अब unit place पर जो digit है वो 2 है अगर इसका half किया जाए तो 1 आजएगा तो हम एक relation बना सकते हैं कि जो digit 10 place पर है और जो digit unit place पर है unit place वोले को half करें तो 10 place वोला digit आ जाता है ठीक है और इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ कि 2 इदर आके y से multiply हो तो 2 y is equal to x ठीक है इसे हम कह देंगे ये एक equation बन गई ठीक है अब इसके बाद जो हमारे पास दूसरी जो condition है उसको भी हम देख लेते हैं वो क्या है कि digits are interchanged अब मतलब ये जो digits थे इनकी जगें बदल दी जाएंगी जो x था जो unit place पे था अगर उसको 10 place पे ले आया जाए और y जो कि 10 place का था उसको unit place पे लाया जाए तो अब जो interchanged number बनेगा इसको मैं original लिख रहा हूँ ठीक है ये original था और अब जो interchanged है ठीक है वो क्या होगा फिर वो कुछ इस तरह से बन जाएगा कि उसमें 10 x बन जाएगा और 1 y यानि y आ जाएगा जैसे अगर 21 यानि 12 में अगर digits को बदला जाए तो 10 place पे आ जाए 1 unit place पे तो 21 फिर पढ़ेंगे इसी तरह इनोंने कुछ किया है इसमें ठीक है अब जो हमाई पास interchange number है वो ये है original number x plus 10 y है इन दोनों को add कर किया जाए sum किया जाए 99 answer आता है तो इसका मतलब हम यहाँ पर लिखेंगे x plus 10 y ये original number है plus अब जो इसमें interchange number है वो है 10 x plus y और ये जवाब हमारा 99 आ रहा है अब इस lecture को मैं continue करूँगा next में और हम फिर इस दोनों जो equations हम आपास बन चुकी है इनका हम solution जो है वो find out कर लेंगे परता है अब बहाएं चजब कर ले हो है